तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के Infranews. पहली खबर जो आ रही है वो है हमारे बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के अंदर के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पैकेज से रिलेटेड, जहां पर 21 किलोमीटर लंबी India की सबसे लंबी पहली अंडर सी टनल बनाने के लिए एक बहुत बड़ा प्रोग्रेस अपडेट हमें मिला है, जहां पर NHSRCL ने एफकॉन्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड इनको काम सौंप दिया है इसको बनाने के लिए। तो दोस्तों वैसे बिडिंग बिडिंग सब हुई थी, उसके बाद में जो है हमें पता चला था कि कंपनी बनाएगी, लेकिन ये प्रोजेक्ट इतना बड़ा है कि एफकॉन्स भी शाहपूरजी पलोनजी के साथ में मिलकर इसका काम करेगी। एफकॉन्स को हालांकि काफ़ी एक्सपीरियंस है टनलिंग का, लेकिन समंदर के अंदर क्रीक्स में से गुजरते हुए, उसके बाद में अर्बन लैंडस्केप के नीचे से गुजरते हुए बुलेट ट्रेन की स्पीड्स को हैंडल कर पाने लायक ट्विन टनल्स बनाना अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क है। और इनफैक्ट ये जो सिर्फ 21 किलोमीटर का पैकेज है, ये पूरे बुलेट ट्रेन का सबसे महंगा पैकेज होगा, जहाँ पर 6,397 करोड़ रुपीस खर्च गवर्नमेंट करेगी। और अभी क्योंकि ये फाइनलाइजेशन हो गए हैं, सारे साइनिंग्स हो गए, कौन सी कंपनीज मिलकर बनाएगी ये भी पता चल गया है, तो हम जानते हैं कि बहुत ही जल्द इसके ऊपर हमें एक्चुअल कंस्ट्रक्शन शुरू होते हुए नजर आएगा। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है हमारे कोल मिनिस्ट्री से, जिन्होंने कहा है कि वो जल्द ही open cast method of coal mining को कम करेंगे और एक better way of coal extraction की तरफ बढ़ेंगे, जो कि होगा अंडरग्राउंड Coal Mining. तो दोस्तों जो ऊपर ऊपर जो सरफेस पे कोल होता है उसकी माइनिंग के दौरान डस्ट, उसकी माइनिंग के दौरान बहुत ज़्यादा डस्ट और दूसरी चीज़ों की वजह से पोल्यूशन ज़्यादा होता है। और ऑब्वियसली कोल क्लीन नहीं है, लेकिन ऑनेस्टली अगर कहें तो कोल की ज़रूरत भी हमें है, लेकिन फिर भी इसको थोड़ा बेहतर मेथड से कर पाए इसके लिए अंडरग्राउंड कोल का जो माइनिंग है इसके शेयर को वो बढ़ाएंगे साल 2030 तक। करेंटली ये 4% पे है, लेकिन इसको बढ़ाकर 10% तक किया जाएगा 2030 तक, ऐसा इनके द्वारा कहा गया है। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है महाराष्ट्र से, जाके सीएम के द्वारा कहा गया है कि फिर से Maharashtra No:1 पे आ गया है देश के अंदर in terms of foreign direct investment. और पूरे देश के अंदर जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पिछले क्वार्टर में हुई उसका 29% महाराष्ट्र के अंदर हुआ, और जो अमाउंट निकल कर आती है वो है 1.18 लाख करोड़ रुपीस। तो यहाँ पर दोस्तों जो department of industrial policy and promotion है इनके द्वारा ये कहा गया। तो दोस्तों वैसे दोस्तों पिछले साल हो ये रहा था कि गवर्नमेंटल इश्यूज, यहाँ पे पॉलिटिकल इश्यूज, कई दूसरी चीज़ें और बाकी स्टेट से मिल रहा है डिफिकल्ट कॉम्पिटिशन, स्पेशली कर्नाटका, गुजरात और Delhi एनसीआर, इनकी वजह से जो महाराष्ट्र की पोजीशन है वो बहुत ही ज़्यादा नज़दीक पहुंच गई थी। इनफैक्ट टॉपर होकर सेकंड थर्ड पे भी महाराष्ट्र जाके आया है वैसे रेस के अंदर, लेकिन फिर से सीएम के द्वारा अनाउंस किया गया है कि यहाँ पर इन्होंने ये बहुत ही ज़्यादा बड़े इन्वेस्टमेंट्स लाने में सक्सेसफुल रहे हैं, जिसके वजह से नंबर 1 पोजीशन इन्होंने रिटेन की है। वैसे अगर बात करें करेंटली सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट कौन सा हुआ है, तो यहाँ पर एक तो यहाँ पर 13,050 मेगावाट का hydro pump storage power plant बनने की बात हुई है, जो इस क्वार्टर के लिए सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट था। अगली खबर दोस्तों आ रही है Delhi के Timarpur Lake से रिलेटेड, जिसको एक टूरिस्ट अट्रैक्शन के तौर पर डेवलप करने के लिए जिसको एक टूरिस्ट अट्रैक्शन के तौर पर डेवलप किया जा रहा है और जल्दी जनरल पब्लिक के लिए इसको ओपन कर दिया जाएगा, ये Delhi के सीएम के द्वारा मंडे को कहा गया है। तो दोस्तों वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे होता है जून फिफ्थ को, और इसी दिन ये साइट ओपन होगी लोगों के लिए। तो ये प्रोजेक्ट के अंदर ना सिर्फ लोगों के घूमने फिरने की जगह है, लेकिन ग्राउंड वाटर रिचार्ज फैसिलिटीज़ है, एलिवेशन के बनने की वजह से यहाँ पे जो लैंडस्केपिंग है वो काफ़ी अच्छा बनाया गया है, बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ बनाई गई है, ट्री प्लांटेशन बहुत बड़े लेवल पे किया गया है, और एनवायरमेंटल कंजर्वेशन का मैसेज बोलते हुए ये 40 एकड़ में जो बना हुआ स्पॉट है इसको लोगों को सुपुर्द किया जाएगा। अगली दोस्तों खबर आ रही है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation expo या BIMSTEC से रिलेटेड, जो कि जल्दी शुरू होने वाला है कलकत्ता के अंदर अगले हफ्ते। और यहाँ पर government official, policy makers, business leaders, कई मेंबर कंट्रीज आकर 3 दिन तक 400 ट्रेड एंड इंडस्ट्री रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ में अलग अलग चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। यहाँ पर Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Nepal, Sri Lanka, Thailand ये देश शामिल होंगे। और बेसिकली इवेंट का ये फोकस होगा कि ओवरऑल हमारे रीजन के अंदर agri food infrastructure development, digital connectivity, sustainable tourism, advancement of health care, tea, gems and jewellery, climate change, startups और इनोवेशन, इन चीज़ों को बढ़ाने के लिए क्या क्या चीज़ें की जा सकती है। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है Bangaluru Airport के टर्मिनल 2 से रिलेटेड, जो कि इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए सितंबर 1 से ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों बेंगलुरु का केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट टर्मिनल 2 आप जानते हो one of the most beautiful airports है पूरे के पूरे देश के अंदर। और यहाँ पर वैसे ये एयरपोर्ट ऑलरेडी लोगों के लिए खुल चुका है, लेकिन अभी तक यहाँ से डोमेस्टिक फ्लाइट ऑपरेशन ही की जा रही थी, लेकिन अभी सितंबर 1 से इंटरनेशनल ऑपरेशंस भी यहाँ से शुरू होंगे। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है फिर से वेस्ट बंगाल से, जाकि गवर्नमेंट ने एक बहुत अनोखे टाइप के बसेस को लॉन्च किया है सिटी के अंदर, जो ऑटोमेटिकली एयर प्यूरिफिकेशन सिस्टम्स के साथ में ही आएंगे और इनका नाम होगा शुद्ध वायु। तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पर जो एयर कंडीशनिंग यूनिट होता है वहाँ पर BRMAPS नाम के कंपनी के द्वारा कुछ सेंसर्स और एयर क्वालिटी मॉनिटर्स को सेटअप किया जाएगा, साथ साथ जो है हेपा फिल्टर्स होंगे, जिसकी वजह से किया यह जाएगा कि जो पार्टिकुलेट मैटर होता है वो यहाँ पे फिल्टर आउट हो पाएगा। और ये रूफ माउंटेड सिस्टम्स होंगे, जिसकी वजह से जो ये बसेस के अंदर हवा जाएगी एयर कंडीशनिंग के अंदर वो प्योरीफाइड होगी। तो ये काफ़ी नया और अच्छा इनिशिएटिव है। मे बी फ्यूचर में जाकर ये सारे बसेस के लिए स्टैंडर्ड बनेगा देश भर और दुनिया भर के अंदर, लेकिन यहाँ पर कलकत्ता में इसकी शुरुआत हुई है। अगली दोस्तों खबर आ रही है वो है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ Delhi से, जिन्होंने टेंडर फ्लोट किया है अपने शहर के अंदर 1200 open GYMS बनाने के लिए। और ये जो पूरी Delhi के अंदर अलग अलग म्युनिसिपल पार्क्स पहले है उनके अंदर इंस्टॉल किए जाएंगे। तो दोस्तों ओपन GYMS जो है कई जगह पे फेमस है, आप जानते हो ओपन GYMS आजकल हर कोई लगा रहा है, हर नगर सेवक इनफैक्ट ओपन GYMS बनवा रहा है और लोग इनका इस्तेमाल भी करते हैं। हालांकि इनका मेंटेनेंस अब कई जगहों पे हो नहीं पाता, लेकिन लोगों के अंदर ये पॉपुलर ज़रूर है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है Bengaluru metro rail corporation limited से, जिन्होंने एक सामने प्रपोजल रखा है और 3 एडिशनल मेट्रो लाइन्स बेंगलुरु में बनाने के लिए, जिनका टोटल स्पैन होगा 77 किलोमीटर्स का और सिग्निफिकेंट एरिया ऑफ सिटी और उसके आउटस्कर्ट्स के अंदर कनेक्शन इसके वजह से बढ़ेंगे, ऐसा जो मैनेजिंग डायरेक्टर है BMRCL के उनके द्वारा कहा गया है। तो दोस्तों ये प्रपोजल है, ये लाइन्स बहुत ज़्यादा आगे जाके फ्यूचर में बनेगी, लेकिन अभी जो है इनके बारे में सोच लिया गया है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है श्रीनगर स्मार्ट सिटी लिमिटेड से, जो लॉन्च करेंगे 175 किलोमीटर लंबे ऑप्टिकल फाइबर केबल नेटवर्क शहर के अंदर जून महीने के अंत तक। तो दोस्तों अभी आप जानते हो कि श्रीनगर और यहाँ अगर बात करें पूरे जम्मू कश्मीर रीजन की, लद्दाख रीजन की, तो कई रूल्स की वजह से यहाँ पर डिस्कनेक्टिविटी रही है देश से। इनफैक्ट इंटरनेट कनेक्टिविटी बहुत बड़ा इशू भी था इनफैक्ट वायरलेस वाले में भी। लेकिन यहाँ पर अब आप जानते हो गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर रही है इन शहरों को बेहतर बनाने के लिए, चाहे वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो, पेडेस्ट्रियनिज्म हो, टूरिज्म हो, सही चीज़ों में।
और डिजिटल कनेक्टिविटी के लिए भी यहाँ पर अब ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क्स का जाल बिछाया जाएगा, जो कि लोगों के बहुत ज़्यादा काम में आएगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है उत्तर प्रदेश से, जाके कैबिनेट ने अप्रूव किया है एक रिवाइज बजट 788 करोड़ रुपीस का, और इस बजट का इस्तेमाल किया जाएगा 5.96 किलोमीटर लंबे Chilla Elevated road को बनाने के लिए। तो नोएडा अथॉरिटी के द्वारा अनाउंसमेंट किया गया है। ये प्रोजेक्ट वैसे दोस्तों कई लंबे समय से चल रहा था, 2019 से चल रहा था, लेकिन डिले हो गया था बजट इश्यूज के चलते। अब ऑब्वियसली इसको एक्स्ट्रा बजट की जरूरत थी, जिसे फाइनली अप्रूव कर दिया गया है और अभी कहा गया है कि कंस्ट्रक्शन इसकी वजह से रिज्यूम हो जाएगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वही फिर से यूपी के वेयर हाउस एंड लॉजिस्टिक्स पॉलिसी से रिलेटेड है, जिसको डेवलप किया गया है स्टेट में एक लॉजिस्टिकल इकोसिस्टम बनाने के लिए जो कि इंटरनेशनल बिजनेस एनवायरनमेंट को प्रमोट कर पाए। यहाँ पर कहा गया है कि स्टेट में जो इन्वेस्टमेंट्स आई है उसका अराउंड टेन परसेंट इसी फील्ड में है, यानी लॉजिस्टिक्स के अंदर है, और जो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के अंदर जो भी बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट्स आए थे उनमें कई सारे लॉजिस्टिक्स में थे और इसके लिए प्रॉपर पॉलिसी इसके लिए होना जरूरी है। अगली खबर दोस्तों जारी है वो है road transport and highways minister mister Nitin Gadkari से, जिन्होंने अनाउंस किया है कि टू लेन जायसवाल ब्रिज जो चेनाब नदी के ऊपर बना है Udhampur Ramban section of N H forty four Jammu and Kashmir के अंदर, वो रेडी हो गया है। तो ये 118 मीटर लंबा कैंटिलीवर ब्रिज है और 20 करोड़ रुपए की कीमत से इसे बनाया गया, जो कि अभी कंप्लीट हो गया है। आज के आस्क पीटी सवाल के बारे में बात करें तो प्रथमेश धर में पूछता है why is Indian driving licence test so useless and why don't we improve it. तो देखो यार, यहाँ पे ना कॉन्स्पिरेसी थियरी रेंज में थोड़ा चला जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली ऑफिशियल डेटा रिसर्च इसके ऊपर कम है, लेकिन अगर जनरल कॉन्स्पिरेसीज की बात करिए या जनरल एजम्पशंस की बात करिए क्यों इंप्रूवमेंट नहीं आ रही है, तो दो चार रीजन है। अगर पहले हम जेन्युइन रीजंस की बात करें कि गवर्नमेंट किस तरीके से हाथ बंधे हुए देखती है अपनी, तो इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन हमारे यहाँ पर, इतनी ज़्यादा डिमांड है कि हर एक टेस्ट को स्ट्रिक्ट कर देने के लिए ना मैन पावर है, ना ऑफिस पावर है, ना उतना लोग, ना उतना एरिया है, ना उतने टेस्टिंग फैसिलिटीज़ है, ये सब चीज़ें है ही नहीं इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन को बहुत अच्छे से टेस्ट करने के लिए, तो गवर्नमेंट इनको इंप्रूव नहीं करती। यानी अगर एक टेस्ट को करने के लिए आधा आधा घंटा लग रहा है जैसे फॉरेन में लगता है, वैसे India में कर दिया जाए तो लोगों की जो लाइन के अंदर वेटिंग लिस्ट आएगी लाइसेंस निकालने के लिए वो दस दस साल बाद की आएगी, तो वो इंडियन गवर्नमेंट कर नहीं सकती। दूसरी बात जो है, हमारे यहाँ पर प्रॉपरली ड्राइविंग लाइसेंस की अगर हम बात करें तो जो rules and regulations in law लिखे हुए हैं वो ही इतने सिंपल है कि वो देना काइंड ऑफ जो है ईजी बन जाता है। लेकिन अगर मेजर रीजन की बात करें जो मुझे भी जेन्युइन लगता है इज द मेजर रीजन, हमारे यहाँ पर one of the most corrupt departments जो होते हैं वो है आरटीओ डिपार्टमेंट्स, क्योंकि यहाँ पर करप्शन जो है वो काइंड ऑफ एक प्रॉपर लीनियर मशीनरी की तरह बन गया है, क्योंकि एजेंट्स है, आरटीओ ऑफिसर्स है, हर लेवल पे अलग अलग लोग हैं, इनके अप्रोक्सीमेट इनके हर जगह पे जो है आप जानते हो कि कहीं ना कहीं पर पेमेंट्स होते हैं। जब आरटीओ डिपार्टमेंट्स को अगर ऐसा रूल इंप्लीमेंट कर दिया जाए कि यहाँ पर इन बहुत ही ज़्यादा रिगरस टेस्ट करने पड़ेंगे, टेस्टिंग के हिसाब से ही लाइसेंस देने होंगे, बिना टेस्टिंग के बिना इन पर्सन के लाइसेंस मिल नहीं सकता। उसके बाद में देखें तो, तो जो नंबर ऑफ पीपल एक्चुअल में लाइसेंस निकालने आते हैं उनकी ही संख्या बहुत कम हो जाएगी। एट द सेम टाइम अगर लोग एजेंट्स के थ्रू लाइसेंस बनवाते भी है और अगर इतना रिगरस टेस्टिंग शुरू हो जाए कि लाइसेंस आपका बनेगा नहीं बनेगा ये आपके ऊपर ही डिपेंड करता है, तो लोग एजेंट्स को भी जो है कहीं ना कहीं पर इतना प्रेफरेंस देंगे नहीं। जो अभी हज़ार दो हज़ार देके लाइसेंस बन जाता है, अगर गारंटी नहीं है बनेगा और जब तक आपको ड्राइविंग आती नहीं है तो लोग एजेंट्स के पास में जाएंगे ही क्यों। और अगर ये मैकेनिज्म ब्रेक होता है तो कहीं ना कहीं पर जो इतना बड़ा अभी ये पैसों का गेम चल रहा है वो पूरा डिस्ट्रॉय होता है, एजेंट से लेके पूरा आरटीओ तक का, जिसकी वजह से इस चीज़ को बदल पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो लोग इन चीज़ों को बदल सकते हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स इन चीज़ों के अंदर चेंजेस ला सकते हैं, वो खुद उस सिस्टम के अंदर बैठे हैं, और जो खुद जिस ब्रांच पे बैठा होता है वो उस ब्रांच को काटता नहीं है, तो वैसा थोड़ा सिनेरियो यहाँ पे बन के आता है। लेकिन यहाँ पे जो है ये चीज़ें ऑब्वियसली बैकग्राउंड में रहती है, ऑफिशियल नहीं बनती, और मे बी इसके वजह से चीज़ें हैं। एक जब मेजर कॉन्स्टिट्यूशनल लेवल पे कोई अमेंडमेंट होता है तो मे बी चीज़ें चेंज होगी, लेकिन तब तक यहाँ पर कोई मेजर इंप्रूवमेंट नजर नहीं आएगा। स्पेशली ब्यूरोक्रेट से तो कुछ एक्सेप्ट करना हमारे लिए पाप है। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगर आपके पास कोई सवाल है आप नीचे कमेंट्स में मुझे हैश टैग आस्क पीटी के साथ में वो पूछ सकते हो। अगर आपको कोई न्यूज़ सबमिट करनी है तो उसके लिए आपको एक लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर आप अगर आप फर्स्ट होते हो कोई न्यूज़ देने के लिए तो आपको क्रेडिट्स मिलेगा हमारे टाइम स्टैम्प्स के अंदर। वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक करना, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना, और मिलेंगे अगले वीडियो में।